सब्सक्राइब कीजिए Education Planet यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन और टेक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
प्रिय विद्यार्थियों, हमने पिछले वीडियो में class 6 science में चैप्टर नंबर सात है, podho ko janiye, यह चैप्टर हमने पढ़ा था। आज इसके प्रश्न उत्तर हम करेंगे, तो लीजिए इसको प्रारंभ करते हैं। इसका पहला प्रश्न है, ये कुछ कथन लिखे हुए हैं, इनको हमें ठीक करके लिखना है। कथन लिखे हुए हैं, पहला कथन लिखा हुआ है, तना मिट्टी से जल एवं खनिज अवशोषित करता है। तो आपको पता है कि तना मिट्टी से जल और खनिज अवशोषित नहीं करता, बल्कि जड़ें मिट्टी से जल एवं खनिज अवशोषित करती है। तो इसको ठीक करके हम लिखेंगे, जड़ें मिट्टी से जल एवं खनिज अवशोषित करता है। इसका ख बिंदु है, पत्तियां पौधों को सीधा खड़ा रखती है। इसको भी ठीक करेंगे। आपको पता है पत्तियां पौधों को सीधा खड़ा नहीं रखती, बल्कि तना पौधे को सीधा खड़ा रखता है। तो यहाँ पत्तियों की जगह तना आएगा। अगला है, जड़ें जल को पत्तियों तक पहुंचाती है। इसको भी ठीक करेंगे, जड़ के स्थान पे तना जल को पत्तियों तक पहुंचाती है। अगला है, पुष्प में बाह्य दल एवं पंखुड़ियों की संख्या सदा समान होती है। ये भी गलत लिखा हुआ है। पुष्प में बाह्य दल एवं पंखुड़ियों की संख्या सदा समान नहीं होती। पंखुड़ियाँ बहुत ज़्यादा हो सकती है और जो बाह्य दल की पंखुड़ियाँ हैं वो कम होती है। तो इसमें हमेशा अंतर रह सकता है, हमेशा समान नहीं होती। अगला है, यदि किसी पुष्प के बाह्य दल परस्पर जुड़े हों तो उसकी पंखुड़ियाँ भी आपस में जुड़ी हुई होगी। इसको ठीक करेंगे, यदि किसी पुष्प के बाह्य दल परस्पर अलग हों तो उसकी पंखुड़ियाँ भी आपस में जुड़ी न होगी। ये इसको ठीक करके ऐसे लिखेंगे। अगला है, यदि किसी पुष्प की पंखुड़ियाँ परस्पर जुड़ी हों तो स्त्री केसर पंखुड़ियों से जुड़ा होगा। यदि किसी पुष्प की पंखुड़ियाँ परस्पर जुड़ी हुई हो तो यह जरूरी नहीं है कि स्त्री केसर पंखुड़ियों से जुड़ा हुआ हो।
अब दूसरा प्रश्न है, निम्न के चित्र बनाइए। पहला है पत्ती, फिर है मूसला जड़ और तीसरा एक फूल, जिसका आपने चैप्टर में जो सारणी थी उसमें चयन किया था। तो देखिए ये पत्ती का चित्र है, पुस्तक में भी आप इसको आराम से और देख सकते हैं, और नहीं तो ये जो पहले वीडियो आपको जो चैप्टर का था उसमें भी इसको आप फिर से देख सकते हो। ये पत्ती का चित्र है, तो ऐसे इस प्रकार का पत्ती का चित्र बना सकते हैं, कोई और भी पत्ती का चित्र आप बना सकते हो। फिर अगला है मूसला जड़, तो यह है मूसला जड़ है, तो ये मूसला जड़ का चित्र बनाएंगे। और एक फूल का चित्र, तो ये गुलाब के फूल का चित्र है। तो ये दूसरा जो प्रश्न था उसमें ये चित्र बनाने थे। अगला तीसरा है, क्या आप अपने घर के आसपास ऐसे पौधे को जानते हो जिसका तना लंबा परंतु दुर्बल हो? इसका नाम लिखिए और आप इसे किस वर्ग में रखेंगे। तो अधिकांश घरों में जो इस प्रकार का पौधा लगा रहता है वो मनी plant का पौधा होता है। आपने देखा होगा वो एक लता या जो लता वर्ग होता है, बेल जिसको हम कहते हैं, उस विसर्पी लता वर्ग में आता है। तो इसका तना लंबा होता है परंतु दुर्बल होता है, इसलिए वो सीधा खड़ा नहीं रह सकता, कोई सहारे के सहारे उसको हम इसको ऊपर लेके जाते हैं, और अगर आप उसको नहीं लेके जाओगे तो फिर वो ज़मीन पे फैलता जाता है। तो इसका उत्तर होगा मनी plant का तना लंबा होता है परंतु दुर्बल भी होता है और ये विसर्पी लता वर्ग में आते हैं। अब इसका आगे वाला जो प्रश्न है उसको देखते हैं। इसका चौथा प्रश्न है, पौधे में तने का क्या कार्य है? इसमें ये ताने लिखा है, इसकी जगह आप तने इसको पढ़ना। पौधे में तने का क्या कार्य है? अब पौधे में तने के जो कार्य है प्रमुख रूप से, तना शाखाओं, पत्तियों, फूलों और फलों को धारण करता है। अगर तना नहीं होगा तो फिर न उसकी शाखा होगी, न पत्तियां, फूल, कुछ भी नहीं हो पाएगा। और दूसरा, तना पानी और खनिजों को जड़ों से ऊपरी हिस्सों में पहुंचाता है। जड़ें उसको ज़मीन से अवशोषित करती है, उसके बाद में तना ही उसको पत्ती तक पहुंचाएगा और जो उसका ऊपर का भाग है वहाँ तक पानी और खनिज दोनों को पहुंचाता है। तीसरा है, यह पत्तियों में तैयार भोजन को अन्य भागों तक पहुंचाता है। ये पौधे में तने के मुख्य कार्य है। इसमें जो आपको प्रश्नों के उत्तर बताए जा रहे हैं वो कोई बहुत ज़्यादा विस्तार से इसमें नहीं है, एक लगभग आप इसको संकेत मानिए, और यदि आप इसके उत्तर का और विस्तार करना चाहते हैं तो आप पुस्तक का सहारा ले सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन पत्तियों में जाली का रूप सिरा विन्यास पाया जाता है? तो इसमें नीचे नाम लिखे पड़े हैं, गेहूं, तुलसी, मक्का, घास, धनिया, गुड़हल। तो इसमें जो पत्तियां जिनमें जालिका रूप सिरा विन्यास पाया जाता है वो है तुलसी, धनिया और गुड़हल।
अगला छठा प्रश्न है, यदि किसी पौधे की जड़ रेशेदार हो तो उसकी पत्ती का सिरा विन्यास किस प्रकार का होगा? यदि जड़ रेशेदार है तो उसकी पत्ती का सिरा विन्यास समानांतर शिरा विन्यास होगा। सातवां प्रश्न है, यदि किसी पौधे की पत्ती के में, पत्ती में जालिका रूपी सिरा विन्यास हो तो उसकी जड़ें किस प्रकार की होगी? तो उसकी जड़ें मूसला जड़ के रूप में होगी। अब आठवां प्रश्न है, क्या आप किसी पौधे की पत्ती की छाप को देखकर यह पहचान कर सकते हैं कि उसकी जड़ मूसला जड़ होगी अथवा झकड़ा जड़? तो इसका उत्तर होगा हाँ। यदि पौधे की पत्ती के में, पत्ती में जालिका रूपी सिरा विन्यास हो तो उसकी जड़ें मूसला होगी, और यदि पौधे की पत्ती में समानांतर सिरा विन्यास हो उसकी पत्तियों में तो उसकी जड़ें रेशेदार जड़ें होगी। अगला है, किसी पुष्प के विभिन्न भागों के नाम लिखिए। तो किसी पुष्प के जो विभिन्न भाग हैं, मुख्यतः बाह्य दल, पंखुड़ियाँ, स्त्री केसर, पुंकेसर, ये इसके मुख्य भाग होते हैं। अब इसके दसवें प्रश्न को हम देखते हैं। निम्न में से किन पौधों के फूल आपने देखे हैं? ये लिखे पड़े, इसमें कई नाम हैं, घास, मक्का, गेहूं, मिर्च, टमाटर, तुलसी, पीपल, शीशम, बरगद, आम, जामुन, अमरूद, अनार, पपीता, केला, नींबू, गन्ना, आलू, मूंगफली। तो ये जो ऊपर नाम लिखे हुए हैं उसमें से कई ऐसे नाम लिखे हुए हैं जिनके पुष्प होते ही नहीं हैं, तो हमें वही नाम इसमें लिखने हैं जिनके फूल होते हैं। तो मक्का का फूल होता है, टमाटर का, तुलसी का, पीपल के भी फूल होते हैं, बरगद, आम, जामुन, अमरूद, पपीता और आलू। ग्यारहवां प्रश्न है, पौधों के उस भाग का नाम लिखिए जो अपना भोजन बनाता है और इस प्रक्रम को क्या कहते हैं। तो पौधों की पत्तियां भोजन बनाने का कार्य करती है और पत्तियों द्वारा भोजन बनाने की इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। बारहवां प्रश्न है, पुष्प के किस भाग में अंडाशय मिलता है? तो पुष्प में स्त्री केसर के सबसे निचले सूजा हुआ जो भाग होता है, फूला हुआ, उसके भाग में अंडाशय स्थित होता है। तेरहवां प्रश्न है, ऐसे दो पुष्पों के नाम लिखिए जिनमें से प्रत्येक में संयुक्त और अलग-अलग पंखुड़ियाँ हो। तो संयुक्त पंखुड़ियों वाले पुष्प होते हैं धतूरा और टमाटर, और अलग-अलग पंखुड़ियों वाले पुष्प हैं कमल और गुलाब।
अब ये जो तेरह प्रश्न है, ये पाठ के पीछे दिए हुए प्रश्न है। इसके अलावा इस पाठ में और कई प्रश्न, खूब प्रश्न इसमें से बनेंगे। इस पाठ को थोड़ा ध्यान से बार बार देखिए और आप इसके प्रश्न बनाइए और उन प्रश्नों के उत्तर जो आप बनाओगे उसके उत्तर भी आप स्वयं खोज के उसके नीचे लिखिए। फिर भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में आप अपनी समस्या लिख सकते हैं, उसका समाधान आपका कर दिया जाएगा।